कल हम आप लोग को वीडियो बेज़ेते ओपन कास्ट माइस में कौन-कौन से मसीन इस्तेमाल होते उन में से एक केटेगरी था अब यहां से रास्ता बनाएंगे हमको आगे जाना है तो यहां से हम रास्ता बनाएंगे तो रास्ता हम बनाएंगे तो इसका आपरेशन दिखाएंगे हम कुछ जोज़े कबरें बता यह देख रहे हैं यह है बकेट जोज़े का बकेड़े जिससे माल को कुछ करते हैं अब ऑपरेटर के बीन है वहां पर अपरेटर बैठता है सीट अपरेटर सीट है वहां पर लिवर से उनको अपरेट करके ऑपरेटर इस बकेट को कंट्रोल करता है साथ में उसके श्टिफिज़ बताएंगे इधा देखीगा और यह वाइट कर लेका दिख रहा है और यह अपका बेरल यह सब मिलाकर जो सिस्टम है इसको पिस्टन जिलिंदर बोलते हैं यह इस बकेड को एक इस तरह पर एक उस तरह भी है दो रहता है वह दूनों से बकेड को अप डाउन करने के लिए काम आता है साथ में यहां पर दिखर आपको फ्राइधर पाइंट किजिए यहां पर भी एक पिस्टन रॉड है पिस्टन रॉड है अंदर में पिस्टन है और यह बेरल है यह इसको तिल्टिंग शिस्टम है यह और यह नीचे देलोह का लम्म आशाज लोगा है यह आपका आर्म है और इसमें क्या है पॉर्टिबल एक्स्टिंगूशर है हाथ से जिसको हम यूज कर सके ऐसा रखा हुआ है और देखिए बाहर में जो लगा हुआ है एक सिलिंडर रेड करका यह आटोमेटिक वाया डिटेक्शन एंड सपरेशन सिस्टम का फायर एक्स्टिंगूशर का है ठीक है कल हम से उसमें बता है कि अब डी एसस कैसे काम करता है इसलिए यह नहीं बोलेंगे यह हो गया साथ में ब्रेक सिस्टम इसमें रखता है ताकि जोजर को किसी भी पाइंट आप टाइम पर रोख सकते इसके पीचे में आउडियो विजूल अलार्म है जिसको एभी बोलते है जब डोजर रिवर्स होगा तो लाइट भी जलेगा ब्लिंकिंग करेगा और आवाज भी आएगा ठीक है तो यह मोटा मोटी डोजर का हुआ इसका ओपरेशन को हम दिखाएंगे ठीक है क्यां पर no one Morgen आपको कि डोजर का ओप notch कैसे बनाता है जहां मिसान आचाते हैं वहां तक जाने के लिए रास्ता नहीं आए तो जोजर के मादियां से मिसास्टा बना रहे है कि फिंफ के के मदद स्वा पूचछ की आ जाता है को एसा कर्टे कर्टे मागे कि तरफ बोर जरेंग